मिडिल ईस्ट का बहुत महत्वपूर्ण देश है इजराइल, जो कि एक यहूदी देश है। लेकिन इजराइल के जो पूर्वी हिस्से में है वो है वेस्ट बैंक, और जब से इजराइल बना है इतिहास में, तब से लेकर वेस्ट बैंक में ये अनरेस्ट है और ये विद्रोह विरोध ज़्यादा बढ़ रहा था, जिसको नए फ़िलिस्तीन देश की मांग को लेकर ये विरोध सामने आया। ऐसा क्या है इजराइल और फ़िलिस्तीन वॉर में जो कि अब तक सामने नहीं आ पाया है, या फिर इतिहास क्या कहता है, क्यों एक ज़मीन के टुकड़े के लिए जो तीन धर्म हैं, ईसाई, इस्लाम और यहूदी, ये तीन धर्म क्यों आखिर एक दूसरे से भिड़ रहे हैं? क्या इतिहास कहता है और आगे परिणाम इस युद्ध का क्या होगा? मेरे साथ बहुत खास मेहमान जुड़ चुके हैं, मेजर जनरल बिशंबर दयाल साहब हमारे साथ जुड़े हैं। बिशंबर जी, बहुत बहुत स्वागत TV9 डिजिटल पर आपका। मैं ये जानना, जानना चाह रही हूँ कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर से जब ब्रिटेन ने कॉलोनाइजेशन किया था यहाँ पर, उसके बाद से ही एक नए देश की मांग हुई। इसराइल तो पहले था नहीं, लेकिन ऐसा क्या है इसराइल में, फ़िलिस्तीन में, गाज़ा स्ट्रिप में, ये वेस्ट बैंक में कि ये तीन जो धर्म हैं सब केंद्रित हो गए हैं और आपस में ही लड़ रहे हैं?
देखिए, जो जेरूसलम है वो सब धर्मों का एक, हिंदू धर्म को छोड़ के हर धर्म की वहाँ पे मौजूदगी है और आस्था है। जो गाजा स्ट्रिप को आप आइसोलेशन में नहीं देख सकते, ये पूरा का पूरा इलाका फर्स्ट वर्ल्ड वॉर से पहले ऑटोमन एम्पायर का भाग था और जूस भी थे यहाँ, Arab Arab Muslims, Arab Jews, Arab Christians सब इस इलाके में रहते थे, सबकी छोटी छोटी सेटलमेंट्स थी। इवन ऑटोमन एम्पायर के दौरान जूस ने, जॉइनर्स ने कोशिश की थी कि इसको अपना एक यहाँ पे कंट्री बना ले, लेकिन वो नहीं पॉसिबल हो उसका। तो जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में ब्रिटेन ने और अलाइड ने, मतलब जब ऑटोमन एम्पायर को खदेड़ निकाला यहाँ से, और आपको मैं सिर्फ भारत से कनेक्ट करना चाहता हूँ कि हाफिया का युद्ध जिसके ऊपर इजरायली प्राइम मिनिस्टर और हमारे प्राइम मिनिस्टर ने जो तीन मूर्ति को हाफिया तीन मूर्ति मेमोरियल कर दिया, जो हमारा मेमोरियल है उसका नाम रख दिया, क्योंकि वो हाफिया युद्ध था जिसमें इंडियन सोल्जर्स ब्रिटिश आर्मी की तरफ से ऑटोमन एम्पायर के खिलाफ उनको यहाँ से खदेड़ भेजा था और बड़ी बहादुरी से लड़े थे। तो जेरूसलम मुझे लगता है कुछ जगह ऐसी होती हैं जो युद्ध के लिए ब्लेस्ड जगह हैं, गॉड ने ब्लेस की हैं, लेकिन ह्यूमैनिटी ने कर्स कर रखा, मेरा अपना मानना ये है। जहां तक वेस्ट बैंक की बात है, देखिए जब लीग ऑफ नेशंस ने गवर्न किया तो सेटलर्स और बढ़ गए, सेटलमेंट बढ़ने लगी। सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद यूएन ने माना कि जूज को एक प्रॉपर कंट्री चाहिए, क्योंकि सेकेंड वर्ल्ड वॉर की हॉलोकॉस्ट में जूज को जिस तरह से हिटलर ने, जिस तरह से, because मुद्दा वहीं से था, अगर उस मुद्दे को सेटल करना तो उनको होमलैंड देना पड़ेगा। तो यूएन ने एक एरिया उनको डेडिकेट कर दिया, टेल अवीव और जेरूसलम के बीच में पूरा का पूरा इजराइल बसा दिया, ये बिल्कुल रिकग्नाइज कर दिया। अरब वर्ल्ड को ये एक्सेप्ट नहीं था। 1948 में वॉर हुई, उस वॉर में कोई खास नतीजे नहीं निकले दोनों साइड से, फिर 1949 में उनको सेटलमेंट एक्सेप्ट करनी पड़ी।
इसके बाद जब सुएज कनाल बनी, जब उसको नेशनलाइज करने लगी इजिप्शियन, तो फिर से एक लड़ाई हुई जिसमें कि इंग्लैंड, फ्रांस और इसराइल एक साइड थे, और उस टाइम पे इसराइल ने फिर गाजा स्ट्रिप को कैप्चर कर लिया, पेनिनसुला जो था उसको कैप्चर और गाजा स्ट्रिप को कैप्चर कर लिया, लेकिन ट्रूस किया फिर विड्रॉ कर गए। ठीक इसी तरह से 1967 की वॉर में, 1973 की वॉर में हर बार ये गाजा स्ट्रिप को कैप्चर करते थे लेकिन विड्रॉ कर जाते थे। तो गाजा स्ट्रिप पे एक्चुअली में ब्लॉकेड है गाजा स्ट्रिप, लेकिन इसराइल का कब्जा नहीं है, इसराइल की हुकूमत नहीं चलती, गाजा स्ट्रिप इसराइल के सहारे नहीं चलता है। पैलेस्टीनियन स्टेट की जो रियल डिमांड थी वो सिक्सटीज़ में स्टार्ट हुई। अगर आपको यासर अराफात वगैरह ने जब उन्होंने फर्स्ट टाइम 74 5 I think उन्होंने यूएन को एड्रेस किया और तो पैलेस्टीनियन स्टेट की वहां से मुहिम स्टार्ट हुई। जो ऑस्लो एग्रीमेंट हुई 93 में, उस एग्रीमेंट में इसराइलीज ने एग्री कर लिया कि जो वेस्ट बैंक, पहले वेस्ट बैंक मैं आपको बताना चाहता हूं, जॉर्डन वेस्ट बैंक कंट्रोल करता था, जॉर्डन के कंट्रोल में था, because वो जॉर्डन रिवर के वेस्ट में है तो वो वेस्ट बैंक बोलते थे।
वेस्ट बैंक,
हाँ, तो और गाजा स्ट्रिप को इजिप्शियन कंट्रोल करते थे।
राइट, मिस्र, क्योंकि मिस्र से सीमा लगती है।
ये जब से मिस्र से सीमा लगती है वो 12-15 किलोमीटर का वो, और फिर कंप्लीट वो, तो उस पर इजिप्ट का कंट्रोल था। जब पैलेस्टीन जब और यासर अराफात तो लेबनान से वहां, तो जब उस पर जब इसराइल और लेबनान का हुआ तो उनको छोड़ के मतलब वेस्ट बैंक को अपना अड्डा बना लिया। ओस्लो के बाद ये रिकग्नाइज हो गया जो पैलेस्टीनियन है वेस्ट बैंक और गाजा स्ट्रिप वो पैलेस्टीन का पार्ट होंगे। तो इस दौरान जो असली प्रॉब्लम आई वो आई कि जो पैलेस्टीनियन अथॉरिटी है जो वेस्ट बैंक पे रूल करती है, जो इसराइलीज ने वहां सेटलमेंट स्टार्ट की और जो इसराइलीज ने वहां सेटलमेंट के दौरान जो ज्यादतियां की, मैं समझता हूं उससे कॉन्फ्लिक्ट बढ़ गया। जो फतेह थी वेस्ट बैंक में जो पैलेस्टीनियन की वो थी, और जो जहां से यासर अराफात ने अपनी वो स्टार्ट की थी, और जो हमास है उनके डिफरेंसेस आ गए। 2006-7 के बाद वेस्ट गाजा स्ट्रिप पे हमास का कंप्लीट कंट्रोल है।
और अभी सर, अगर मैं एक सेकेंड मैं ये पूछूंगी, जो अभी वेस्ट बैंक है वहाँ पर फ़िलिस्तीन नेशनल अथॉरिटी का राज है, वहाँ पे सरकार वहाँ चलती है, लेकिन जो गाज़ा में है वो हमास का कब्ज़ा है। तो अब हमास क्या चाहता है? देखिए, ये आप क्या देखते हैं, सिक्स्थ डे है युद्ध का, इस वॉर का, ये आप कम समय में ख़त्म होना देखना चाह रहे हैं कि समझौता हो जाएगा अल्टीमेटली नुकसान पहुंचाकर दोनों तरफ से, या फिर आप देख रहे हैं कि जो जो मुस्लिम ब्रदरहुड के तहत जो मुस्लिम देश हैं वो हमास का या फ़िलिस्तीन का साथ देंगे? क्या देख रहे हैं आप? आप आप इसके परिणाम क्या देख रहे हैं दूरगामी?
देखिए, इसके दूरगामी परिणाम ये हैं कि ये ये लाइंस फिक्स्ड लाइंस हैं। आप लोग एक बात समझो, कोई जो अरब वर्ल्ड में हमास की सपोर्ट कर रहा है पैलेस्टीनियन के नाम पे कर रहा है, वो हमास की कोई सपोर्ट नहीं कर रहा बिकॉज हसाम हमारे यहाँ भी बिकॉज हमास तो एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, कोई अपने आप को एसोसिएट नहीं कर रहा।
फिलिस्तीन।
लेकिन फिलिस्तीन फिलिपीन फिलिस्तीन जो है, पैलेस्टाइन जो है, वो एक हकीकत है, दुनिया ने मानी है आपने, मतलब तो उनका उनका उनके राइट्स हैं। लेकिन ये जो लड़ाई है ये हमास ने क्यों शुरू की है, सोचना पड़ेगा। इस मुद्दे को, पैलेस्टीन मुद्दे को बैक बर्नर पे लोग बिल्कुल भूल गए थे। वेस्ट बैंक में जो उसकी मर्जी थी वो कर रहा था। हालांकि वेस्ट बैंक में पैलेस्टीनियन अथॉरिटी है, लेकिन वो कंप्लीट अथॉरिटी कंप्रोमाइज्ड है और वो अथॉरिटी जो है वो बिल्कुल जैसे इसराइल चाहता है वैसे करती है।
अच्छा, मतलब वो उसका वो एक्टिवेटेड नहीं,
और हाँ, और हमास का वहाँ बिल्कुल बिल्कुल, और हमास नहीं, वो हैं बट वो एडमिनिस्ट्रेटिव हैं, लेकिन मेजर से मे, मेजर मतलब एक तरह से कंड्यूटिव लीडरशिप कहूँगा मैं, लीडरशिप तो नहीं कह सकता मैं, इसराइल को नहीं ब्लेम करूँगा।
पर लीडरशिप, हाँ लीडरशिप इजराइल।
इसराइल ने बहुत, इसराइल की जो सेटलमेंट्स हैं इसराइल उनकी प्रोटेक्ट करता है, वहाँ इसराइल सेटलमेंट्स हैं वेस्ट बैंक में ना, और उनको वो कंप्लीट गार्ड के उनके कॉन्फ्लिक्ट रहते हैं। तो हमास ने अपने आप को बिल्कुल सबसे अलग किया, बिकॉज हमास कहता है हम तो पूरा पैलेस्टाइन लेंगे। इस टाइम पे हमास का वेस्ट बैंक में कोई से नहीं है। गाजा स्ट्रिप को वो ले आया है। देखिए, गाजा स्ट्रिप में लड़ाई चलेगी, थोड़ी लंबी चलेगी, बिकॉज इसमें नेतन्याहू की साख है।
कितनी लंबी
नेतन्याहू की इतनी लंबी चलेगी जब तक नेतन्याहू नेतन्याहू एक हार्ड लाइनर है, नेतन्याहू इंटरनल उसमें कॉन्फ्लिक्ट में इन्वॉल्व थे, तभी ये सब हुआ है।
छोड़ना दे,
अंदर अंदरूनी फर्स्ट टाइम इसराइल के अंदर फॉल्ट लाइंस थी, डिवाइड थी, पॉपुलेशन में एक रोष था। नेतन्याहू ने अब, और ऐसे टाइम पे ये होना, पूरी की पूरी पॉपुलेशन यूनाइट हो गई है। मैं समझता हूं जब तक कि bulk of the Gaza Strip से या तो आप इवैक्यूएट करके इजिप्ट में लोगों को नहीं ले जाओगे, ऑलरेडी वहाँ सिक्सटी ऑड कैंप्स हैं, फिफ्टी फाइव कुछ ऑड कैंप्स हैं, मतलब खाली करोगे और बल्क ऑफ इट को डिस्ट्रॉय करोगे, और हमास, और जब तक या ये कोई इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन ये करके इन्फ्लुएंस करके टेररिस्ट को बोलेगी ये छोड़ दो, तो मुझे नहीं लगता अगले पंद्रह दिन तो भीषण युद्ध देखेंगे आप और बिल्कुल वेस्ट बैंक में तबाही देखेंगे।
मतलब आप खाली करोगे ये मंशा है, तब तक जारी रहेगा।
ये सारा का सारा जो इंटरनेशनल डिप्लोमेटिक मूवमेंट हो रहा है, ये ये है कि भाई जो यूरोप के अंदर आके बस गए जो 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 लोग पैलेस्टीनियंस हैं, वो हमास के हक में ना बोलें, वो हमास के लिए एजिटेशन ना करें। यूरोप में की कैपिटल्स में थोड़े दिन में आप देखोगे जगह जगह पे, वो आज लियोन में हुआ, फ्रांस के लियोन में हुआ, तो ये सब होगा। इसको करने के लिए ये डिप्लोमेटिक मैन्यूवर्स हैं ताकि सिविलियन कैजुअलिटीज, अब जैसे अब हम क्यों रोश में हैं, क्योंकि इजरायली सिविलियंस मरे, बच्चे मरे, औरतें मरी, सारी दुनिया को रोश है ना। कल जब पैलेस्टीनियंस के बच्चे, औरतें और वो सब दिखाई जाएंगी मीडिया वॉरफेयर में, तो लोग बोलेंगे भाई ये भी गलत हो रहा है। तो उसको गलत बोलने के लिए मैं समझता हूं ये बाकी सारा फसाद है, वरना इसराइल अब कम बहुत हैवी हैंड से एलिमिनेट करेगा, डिस्ट्रॉय करेगा।
ठीक, आप अमेरिका का क्या मानते हैं? अमेरिका अमेरिका सपोर्ट करेगा? और सबसे पहले इस इसके बारे में बताइए, गाज़ा की जो निर्भरता है वो इसराइल पर कितनी है? ये जो कह रहे हैं बिजली, पानी, हमास धमकी दे रहा है कि हमने तो बदला लिया अल अक्सा मस्जिद का, और जो जो इसराइल ने किया हम उसको वैसे ही पलटवार कर रहे हैं जो हमारे साथ किया। और फिर अमेरिका का रोल भी बताइए, जो पहुंच चुके हैं ब्लिंकन, क्या आप देख रहे हैं? अमेरिका जैसे यूक्रेन को सपोर्ट कर रहा है वैसे ही इसराइल को सपोर्ट करेगा?
देखिए, अमेरिका इजराइल को अमेरिका की हंड्रेड परसेंट सपोर्ट है पिछले पिछले साठ सत्तर साल से, उसमें कोई दो राय नहीं है। पूरी अमेरिकन और डिफेंस इंडस्ट्री और पूरी इजरायली डिफेंस इंडस्ट्री एक दूसरे के अंदर ऑलरेडी मैच्ड है। एनुअल बजट जाता है जिसके और जिसकी पेमेंट्स इजराइल गवर्नमेंट करती है और मैन्युफैक्चरिंग इजराइल के अंदर होता है, एम्यूनिशन वगैरह। तो ये तो एक ये तो एक टीम है, वेस्ट कंप्लीटली इनके साथ है। पर मैं नहीं समझता इस टाइम पे अमेरिका किसी किस्म की कोई लड़ाई को बढ़ाना चाहेगा अपने बलबूते पे। ये एक सिंबॉलिक है, शो ऑफ स्ट्रेंथ है, शो ऑफ यूनिटी है, जूस कम्युनिटी को भी एक मैसेज देना है अमेरिका के अंदर बाइडन को, तो ये सारी मैन्यूवरेबिलिटी उसके, लेकिन लड़ाई नहीं बढ़ाना चाहेंगे। ठीक इसी तरह से अरब वर्ल्ड में किसी कंट्री में दम नहीं है, जॉर्डन में कोई दम नहीं है, इजिप्ट में कोई दम नहीं है, सीरिया टूटा पड़ा है, सीरिया टूटा पड़ा है। ऐसे टाइम पे आप कोई बड़ी नहीं, ये लोकल रहेगी एक तरह से। अब ये जैसे सिविल वॉर होती है उस तरह से स्टार्ट हो जाएगी। और जो निर्भरता है, देखिए वो ब्लॉकेड है, उस ब्लॉकेड के अंदर से वो पहले ऑयल जाने देते थे, तो इनकी इनके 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 जो वो कनेक्शन थे, जो इनके पावर प्लांट थे वो चल रहे थे, तो वो बंद कर देंगे। अब इनके यहाँ से फूड जाता था वो बंद कर देंगे। मैक्सिमम एड यूरोप से जाती है, मैक्सिमम एड यूएन देता है, मैक्सिमम एड ईयू देता है।
लेकिन सर 20 लाख लोग हैं गाजा में,
बाईस से बीस लाख तो हम कह रहे हैं क्योंकि बहुत दिन से ये एक फिगर 2.2 मिलियन, मेरा मानना ये है कि किसने वहां सेंसस किया, वहां कम से कम भी तीन तीस लाख के अट्ठाईस पच्चीस लाख के ऊपर पॉपुलेशन होगी वहां, बहुत थिकली पॉपुलेटेड है।
लोग होंगे।
अब लोग मरेंगे वहां, ऑलरेडी लोग शरणार्थी कैंपों में रह रहे हैं ना, जो ईयू से आता है, जो मॉनिटर्ड है। सबसे बड़ी तो मैं सोचता हूं इनमें ईयू की और यूएन की फेलियर है कि जिन्होंने एड दी और अगर उस एड को ठीक से यूज नहीं हुआ और वो एड टेररिस्ट ने यूज किया है, तो फिर आपकी मॉनिटरिंग एजेंसीज की गलती है। और इसराइल जो है वो अब इस बहाने, इस मतलब ये जो उन्होंने किया है वो बहुत बहुत ही घिनौनी हरकत है, हम सब मानते हैं।
तो सर नहीं सर, एक बहुत बड़ा डिमार्केशन है वो ये कि ईसाई, इस्लाम और यहूदी, ये ये तीन आपस में ही लड़ रहे हैं, तो फिर इसका इसका नतीजा क्या देखते हैं कि ज्यूज़ जीतेंगे या यहूदी जीतेंगे या या क्या होगा? क्योंकि देखिए ये लड़ाई ऐसा लग रहा है, आप जैसे बोल रहे हैं रीजनल है, सिविल वॉर है, तो ये लड़ाई धर्म से कनेक्टेड ज़्यादा लग रही है कि धर्म के बलबूते पे आप गोला बारूद गिरा रहे हैं, आप लोगों को मार रहे हैं, निर्दोष लोगों को मार रहे हैं, तो ये ये क्या हो रहा है?
देखिए, जब किसी को सत्ता की बहुत भूख होती है ना, तो वो धर्म का सहारा लेता है। हमास को सत्ता की भूख थी, उसने धर्म का सहारा लिया। देखिए, ये लड़ाई धार्मिक स्थान से है, इसमें कोई शक की बात नहीं, पूरा का पूरा मुद्दा जेरूसलम में से स्टार्ट है, इसमें कोई डाउट की बात नहीं है।
जेरूसलम
लेकिन इसमें बहुत रिकॉन्सिलेशन थी। देखिए, जहां तक की बात है क्रिश्चियनिटी की, क्रिश्चियनिटी तो सिर्फ इसमें एड दे रहा है, या तो लड़ाई के लिए एड दे रहा है या रिफ्यूजी कैंप्स को एड दे रहा है, तो वो वो इसमें मैं वो वहां तक सीमित है।
वो वहां तक ऐसी में
जहां तक अरब वर्ल्ड की बात है, मुस्लिम वर्ल्ड भी बहुत ज़्यादा इसको इस्लामिक वॉर ना करके उसको वो अपने डोमेस्टिक इंटरेस्ट, डोमेस्टिक आज के दिन हर अपनी पॉपुलेशन, अपनी वोट, अपना वोट बैंक, अपने अपना ग्रोथ, अपना वो देख रहे हैं।
अपना ग्रोथ
अब देखो ना, तो ये सब उसमें सिंबॉलिक, ये सब स्टेटमेंट इशू करेंगे, सब कुछ करेंगे, लेकिन एड, रियल एड वॉर की मैं नहीं समझता धर्म के नाम पे कोई दे रहा है।
सब कुछ आ जाएगा,
ये गाजा स्ट्रिप के अंदर जो हमास है वो एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, ये जॉर्डनियन मानते हैं, ये सऊदी अरेबिया में मानता है, ये सब मानते हैं कि ये उसी तरह से जैसे आईएसआई पूरा का पूरा सीरिया को डिस्ट्रॉय कर दिया, जैसे आईएसआई ने पूरे पाकिस्तान और अफगानिस्तान को डिस्ट्रॉय कर दिया, और थोड़े बहुत जो हमारे यहाँ सिंपथाइजर मुस्लिम थे जम, जम्मू एंड कश्मीर में उनकी तबाही करवा दी।
उनको भी ख़त्म कर
अगर आज इंडिया में नहीं कहीं प्रॉस्पेरिटी हुई जम्मू एंड कश्मीर में, पूरे देश में, हम तो मैनी टाइम ग्रो करते ना अगर हमारे यहाँ टेररिज्म नहीं आता। तो ये सब जितनी ये हैं, ये सब उसका खेल है। मैं नहीं समझता कि बहुत ज़्यादा अब धर्म कट्टरवाद पे ईरान जरूर है कि भाई उस पे आके लोग इसको, अब ज़्यादा ह्यूमैनिटेरियन एंगल से अगर कुछ एड मिलेगी गाजा स्ट्रिप में, हम पैलेस्टीनियंस को तो मिलेगी, लेकिन धर्म के नाम पर कोई बड़ी एड मैं नहीं समझता।
बहस होगी,
ये धार्मिक लड़ाई, it is not a crusade नहीं है ये, और इसको क्रूसेड का रूप देने की जो भी कोशिश करेगा इसका मतलब वो खुद हार्डलाइनर है। हमास तो करेगा, बिकॉज हमास तो सत्ता चाहता है, इसके बाद वेस्ट बैंक में भी जाएगा।
कम्युनल कोई रोल नहीं है।
मुझे नहीं लगता कि इसमें एक रिलीजियस सेंटिमेंट है जिसको एक्सप्लॉयट करते हैं। जित जैसे जैसे ईरान में भी तो उन्होंने रिलीजियस सेंटिमेंट एक्सप्लॉइट किया, आईएसआई भी तो रिलीजियस सेंटिमेंट एक्सप्लॉइट करती है, तो अफगानिस्तान में भी तो लोग रिलीजियस रिलीजियस सेंटिमेंट को जो भी कोई एक्सप्लॉइट कर रहा है वो अपनी सत्ता के लिए कर रहा है, ना कि उस धर्म के ग्रोथ के लिए, उस धर्म के भले के लिए। ये मेरा मानना है। और गाजा पट्टी में भी ये है, गरीबी है, आप समझ नहीं सकते। अगर ये इतने इस्लाम को सेवियर्स हैं तो ये करोड़ों इतने बड़े यूएई में इतनी प्रॉस्पेरिटी है, इतनी प्रॉस्पेरिटी अपने सऊदी अरेबिया में, इन्होंने वहाँ से गरीबी क्यों नहीं दूर कर दी, इन्होंने वहाँ पे क्यों नहीं गए? ये सब फसाद है मेरा मानना ये, ठीक है। हर देश को, हर हर कम्युनिटी को, हर इलाके को अपनी लड़ाई खुद लड़नी पड़ेगी। मेरा जैसे मैं बोलता हूँ यहाँ, हमें भी चाइना से अपनी लड़ाई खुद लड़नी पड़ेगी।
हमें भी अपने पूरे बॉर्डर का हिसाब खुद लेना पड़ेगा और अपने, और इसलिए मैं कहता हूं भारत मजबूत होगा, इंडिया will grow strong.
अपने अधिकार।
तो it is very important, next twenty is a very critical on global stage. आज दुनिया में किसी की से नहीं है, ना यूएन की से है, ना यूएस की से है, ना किसी लीग की से है, ना किसी किसी की से नहीं है। जो कंट्री स्ट्रांग है, चाइना चुपचाप बैठा है because economically इतना स्ट्रांग है, जिस मर्जी की इकोनॉमी को गिरा देगा, बैलेंस ऑफ पेमेंट्स इतने हैं। और अमेरिका क्यों स्ट्रांग है? बिकॉज टेक्नोलॉजिकली स्ट्रांग है, डॉलर उनकी करेंसी है, वो भी ट्विस्ट करता है। तो we have to grow very strong. आज कोई किसी लड़ाई लड़ने तैयार नहीं है। American will not come to ground, boots put on ground to fight for the Israelis.
बहुत गहरी बात आप कह रहे हैं,
Israelis will have to fight. Iranians will never come to Hamas to fight for them. It is, वो तो एस्केप गोट है। ये सब लड़ाई इन लोगों की है, यही खत्म।
ये सिर्फ ज़बानी लड़ी जा रही है।
जबानी लड़ी जा रही है। दस पंद्रह दिन के अंदर मैं समझता हूँ जब हाहाकार अगर मची दुनिया में, अगर कॉन्शियस हुई दुनिया में और लोगों को लगा कि भाई पैलेस्टीनियंस आम बच्चे, उनका भी यही दूरदर्शी है, इंफॉर्मेशन वॉरफेयर होगी, वो भी थोड़ी बहुत करेंगे, तो उस टाइम पे कोई सॉल्यूशन हो सकता है।
बहुत बहुत धन्यवाद sir, nice meeting you and and आपने बहुत अच्छा बताया कि ये ये एक ऐसी लड़ाई है जो अभी और पंद्रह दिन हम देखेंगे कि भीषण युद्ध चलेगा।
Thank you, thank you, sorry, bye. बिल्कुल, thank you, thank you, thank you.
बहुत बहुत शुक्रिया, thank you, thank you.